पुरा पाने की ख्वाईश में इनसान बहुत कुछ खोता है, भूल जाता है कि आधा चान भी खुपसूरत होता है इन्ही पंग्तियों के साथ मैं सादर आमदित करा हूँ, स्री महम्मद ओवैस को जो आएं और विशेज बात महम्मद जी की ये बताना चाहूँगा कि वो अपनी और से हमारा ये जो कवी सम्मेलन है ये यूटूब पे वो अभी रिकॉर्ड कर रहे हैं और यूटूब पे ये लाइब दिखाते हैं तो यूटूब का आपका जो चैनल का जो नाम है वो भी एक बार आप बता जीजिएगा और फिर अपनी कवीता यहां पढ़िएगा स्वागत है आपका स्री महम्मद ओवैस बहुत शुक्रिया तमाम देखने सुनने वाली खिदमत मेरा बहुत सलाम अरज है मेरे यूटूब चैनल कर नाम है शायरी खूने जिगर है मैं उससे लाइटश करता हूं मुट उनस से लाइटलिकास करता हूं और ये लाइटश करता है protrude हो घजल मतला है कि!". फर इसके सामने असु न तू न मू होना सनम के सामने आसू न तू नमू होना फिर उसके बाद में चाहे लहू लहू होना सनम के सामने आसू न तू नमू होना फिर उसके बाद में चाहे लहू लहू होना और नजर से इतना गिराया मुझे जमाने की के अब तो बाकी है बस मुझे पे एक थू होना और वो आयतों की तरहा पार सा नजर आई जो उसका नाम भी लेना तो बावजू होना और मैं चाहता हूँ के दीदार उसका हो जाए के आज पूरी मेरे दिल की आर्जू होना और ये उट बकरी का है साथ ये है एबे जली ये एब मेरे सामने आया था तो मैंने इसे शेर मुलाने कोशिश किया हूँ कोई अपनों पना लिजाए से के ये उट बकरी का है साथ ये है अबे जली के एक शेर में ही आप और तू होना के एक शेर में ही आप और तू होना और कोई तो आए जो मरहम लगाए इस दिल पर है जखमे दिल को मेरे हाजते रफू होना और सहर से शाम हुई कब पता चला ही नहीं शुरू हुई जो मेरी उसकी गुफ्तगू होना और ना जाने इश्क के मैदा में मैं क्यों हार गया हरे एक चाहता है इसमें सुर्ख रू होना और इसलिए तो गरीबी में है अमीरी मिजाज वो चाहता ही नहीं है बेया बुरू होना और मक्ता समात करें कि वो बेवफा मुझे कहता है इसलिए एओ एस बहुत ही सक्त है अब उनके रू बरू होना यह उट बकरी काहता यह एब जली के एक शेर में ही आप और तू होना कि एक शेर में ही आप और तु होना बहुत ही गहरी बात कह दी मुहमद ओवेस ने और ये नौजवान है और ऐसे नौजवान यदि साहिति की में इस उम्र में इतना अच्छा लिख रहे हैं तो आगे हमारी शुप कामना है आप ऐसे लिखते रहिए काफी आगे आप जाएंग कि जैसे हर शनिवार को यहां साहिति की उपक्रम चलता है उसी तरह से अलग-अलग उम्र के लोगों के लिए हमारे यहां अलग-अलग उपक्रम चलते हैं जैसे कि वरिष्ठ नागरीकों के लिए हर सोमवार को यहां अभिनंदन मंच यहां एक कारकम चलता है उपक्रम चलत